Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगी कि Eyebrow threading कैसे की जाती है फुल हेयर ग्रोथ में। सबसे पहले आपको एक्सेस हेयर को कट कर लेना है सीजर की हेल्प से। उसके बाद हमें ऊपर से थोड़े थोड़े हेयर को निकालना है, ज़्यादा हेयर को नहीं निकालना है। ऊपर में हमें थोड़ा ही शेप देना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादा ध्यान हमें नीचे की Eyebrow में देना होता है। तो सबसे पहले हमने एक्सेस हेयर को ऊपर से निकाल लिया है। देखिए मैं Eyebrow के हेयर को बिल्कुल भी नहीं निकाल रही हूँ, जो ऊपर की साइड ज़्यादा दिख रहे हैं उन्हीं को रिमूव कर रही हूँ। उसके बाद आपको थ्रेड को ऐसे तिरछा कर लेना है और यहाँ पे सारे हेयर्स जो एक्सेस है वो निकाल लेना है, शेप के बाहर वाले हेयर को। उसके बाद देखिए पॉइंटेड वाली एरिया पे मैंने ऐसे स्ट्रेच करवा लिया है और उसके बाद आपको धागे को ऐसे तिरछा करके थ्रेड चलाना है, एक लाइन में हेयर को रिमूव करना है। जब इसकी गाइडलाइन बन जाए तब जाके हमें नीचे पकड़ना है। अब हमारी गाइडलाइन बन चुकी है। अब यहाँ पे हम उस गाइडलाइन को फॉलो करते हुए आगे के हेयर्स को निकालेंगे। जब तक हम पॉइंटेड वाली एरिया के बिल्कुल नीचे ना पहुँच जाए तब तक हमें सेम सेम डायरेक्शन रखनी है Eyebrow के थ्रेड की। उसके बाद जब हम उसके आगे बढ़ते हैं तो यहाँ से आपको धागे को तिरछा कर लेना है, डायरेक्शन को चेंज कर लेना है थ्रेड चलाने की। तो देखिए एक्सेस हेयर सारे निकल चुके हैं। अब हम चेक कर लेंगे कहीं ऊपर नीचे कोई हेयर दिख रहा है तो उसे भी निकाल लेंगे। तो देखिए हमारा लगभग सारा हेयर निकल चुका है एक्सेस और हमारी शेप भी आ चुकी है और हमने जितना ज़्यादा हो सकता था उतना मोटा ही रखने की कोशिश किया है शेप को। अब उसके बाद हमें इसे छोड़ के चेक करना है, कहीं ऊपर नीचे लग रहा हो तो उसे ठीक कर लेना है। तो देखिए अब हमारी शेप बन चुकी है पूरा। अब हम दूसरी Eyebrow को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे भी सेम प्रोसेस करना है, Eyebrow के हेयर को नहीं निकालना है, ऊपर जो रोएं बढ़े हुए हैं बस उन्हीं में थ्रेड चलाना है। और यहाँ पे जब भी आप थ्रेड चलाते हैं थ्रेड को थोड़ा सा प्रेस करना है और मुंह के धागे को खींचना है और थ्रेड को प्रेस करते हुए ही मुंह के धागे को खींचना है, इससे आपकी एक परफेक्ट लाइन बनेगी। अब देखिए यहाँ पे हम थ्रेड को तिरछा कर लेंगे।
और यहाँ पे ज़्यादा थ्रेड को हमें प्रेस नहीं करना है, नहीं तो यहाँ की स्किन कट सकती है, क्योंकि यहाँ की स्किन बहुत ज़्यादा लूज और सेंसिटिव होती है। अब हमारा ऊपर का हो चुका है।
Eyebrow मत पकड़ो, Eyebrow के ऊपर ही फंसा के
अब हम पॉइंटेड वाली एरिया पे स्ट्रेच करवाएंगे। ऐसे आपको त्रिकोण टाइप में दिख जाएगा Eyebrow. ये नेचुरल शेप है हमारे क्लाइंट की, बस हमें इसी पे ही काम करना है। और जब भी आप गाइडलाइन क्रिएट करते हैं तो यहाँ, अ, सिर्फ ऊपर ही पकड़ के क्रिएट करें, नीचे की साइड में ना पकड़वाएं, क्योंकि बहुत से लोग हैं ऊपर नीचे एक साथ पकड़ लेते हैं, लेकिन ऐसा आपको नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे, अ, जो है, अ, थोड़ा सा, अ, गड्ढा टाइप में बन जाता है, जिससे Eyebrow का धागा जो है वो वहाँ तक नहीं पहुँच पाता है और उसकी वजह से हेयर बराबर नहीं निकल पाते हैं। तो आपको सिर्फ पहले ऊपर ही स्ट्रेच करना है, गाइडलाइन क्रिएट करनी है, आगे बढ़ना है। पॉइंट वाली एरिया के नीचे आने के बाद आपको स्ट्रेच करना है नीचे भी। इससे आपका जो, अ, क्लाइंट का नेचुरल शेप है वो बन जाएगा।
नीचे करो।
आप कोई आर्टिफिशियल शेप नहीं बना पाओगे या नहीं बना सकते हैं, क्योंकि ये बहुत अजीब दिखता है क्लाइंट के फेस पे। तो इसीलिए जैसा उनका नेचुरल शेप है बस वैसे में ही आपको शेप देना है। तो देखिए एक्सेस हेयर को अब फटाफट हम निकाल लेंगे। यहाँ पे धागे को ज़्यादा प्रेस नहीं करना होता है, एक एक हेयर को फंसा के ही खींचना होता है। और गाइस अगर आप लोग चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि मैं डेली वीडियोस अपलोड करती रहती हूँ। और देखिए गाइस, अ, मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं, Eyebrow threading की प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप लोग उसे ज़रूर चेकआउट करना। और आपको ये वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और नेक्स्ट कौन सी वीडियो चाहिए आपको किस टॉपिक पे, वो भी कमेंट ज़रूर बताए करिएगा। तो देखिए हमारा Eyebrow हो चुका है पूरा। अब हम छोड़ेंगे और चेक करेंगे कि प्रॉपर बनी है या नहीं बनी है शेप।
छोड़िए ज़रा।
तो हमने जितना ज़्यादा हो सकता था मोटा ही रखने की कोशिश किया है, क्योंकि ये क्लाइंट की डिमांड थी। तो आप लोग बताइएगा ज़रूर कि ये मोटा Eyebrow हमने बनाया है या नहीं, या हमने पतला कर दिया है, ये भी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।